हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं पैरट सिक्योरिटी ऑपरेटिंग सिस्टम अपने VirtualBox में स्टेप बाय स्टेप, बहुत इजीली एंड फास्ट वे में। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। आप अपना ब्राउज़र ओपन करिए, टाइप कीजिए download VirtualBox, then first link पे क्लिक कीजिए। यहाँ से विंडोज़ होस्ट पे क्लिक कीजिए। अब आपको एक्सटेंशन पैक डाउनलोड करने के लिए ऑल सपोर्टेड प्लेटफॉर्म पे क्लिक कीजिए। ये सब चीज़ें मैंने डाउनलोड कर रखी हैं, इसलिए मैं इन्हें कैंसिल कर रहा हूँ। अब हमें पैरट सिक्योरिटी ISO files को डाउनलोड करना है। इसके लिए आप ब्राउज़र में टाइप कीजिए parrot OS download, then first link पे क्लिक कीजिए, then security पे क्लिक कीजिए। आप इसे डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं या फिर टॉरेंट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैं डायरेक्ट डाउनलोड करूँगा। मैंने ये पहले से ही डाउनलोड कर रखा है, इसलिए मैंने कैंसिल कर दिया। अब आप उस फोल्डर लोकेशन में जाइए जहाँ पे आपने VirtualBox and parrot OS का ISO file download किया था। अब आप VirtualBox के सेटअप पे डबल क्लिक करिए, then next पे क्लिक करिए, then next पे क्लिक करिए, then next पे क्लिक करिए, then yes पे क्लिक करिए, then install पे क्लिक करिए। ये थोड़ी ही देर में इंस्टॉल हो जाएगा। Then finish पे क्लिक करिए। सक्सेसफुली हमारे कंप्यूटर में VirtualBox install हो चुका है। अब आप प्रीफ्रेंस पे क्लिक करिए, then extension पे क्लिक करिए, then add extension पे क्लिक करिए। यहाँ से आप VirtualBox के एक्सटेंशन पैक को लोकेट करिए, then open पे क्लिक करिए, then install पे क्लिक करिए, then scroll down करके I agree पे क्लिक करिए। ये थोड़ी देर में ही इंस्टॉल हो जाएगा। Then okay पे क्लिक करिए, then okay पे क्लिक करिए। आप न्यू पे क्लिक करिए। नेम में आप अपने ऑपरेटिंग सिस्टम का नेम दे सकते हैं, जैसे मैंने पैरट सिक्योरिटी दिया है। टाइप में आप लिनक्स चूज़ करिए एंड वर्जन में आप डेबियन चूज़ करिए, 32 या फिर 64 बिट। Then next पे क्लिक कीजिए। यहाँ से आप अपने VirtualBox के लिए रैम सेट कर सकते हैं। इसमें रिकमेंडेड 1024 MB आ रहा है, तो आप सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करिए, क्रिएट पे क्लिक कीजिए, then next पे क्लिक कीजिए, then next पे क्लिक कीजिए। आप यहाँ से वर्चुअल हार्ड डिस्क का साइज चेंज कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ से 20 GB कर दिया है। आप यहाँ से अपने वर्चुअल हार्ड डिस्क की लोकेशन भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि मैं लोकल ड्राइव E में सेट कर रहा हूँ। आप लोकेशन चूज करके सेव पे क्लिक करिए, क्रिएट पे क्लिक करिए।
अब आप parrot security की सेटिंग्स में जाइए, then display section में जाइए, यहाँ से वीडियो मेमोरी 128 MB कर दीजिए। Then storage में जाइए, empty पे क्लिक करिए, then small disk पे क्लिक करके चूज अ डिस्क फाइल पे क्लिक करिए। आपने जो parrot security का ISO file जो डाउनलोड किया है उसे लोकेट करिए, then open पे क्लिक कीजिए। Then आप नेटवर्क में जाइए, यहाँ से आप ब्रिज अडेप्टर चूज करिए, then okay पे क्लिक कीजिए, then start पे क्लिक कीजिए, then start पे क्लिक कीजिए। थोड़ी ही देर में आपके पास इंस्टॉलेशन विंडो ओपन हो जाएगा। आप इंस्टॉल में एंटर करिए, then install with GTK GUI पे एंटर करिए। अब आपका इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। आप यहाँ से लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, then continue पे क्लिक करिए। आप अपनी कंट्री भी चूज कर सकते हैं यहाँ से, then continue पे क्लिक करिए। यहाँ से आप अपने कीबोर्ड का लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं, then continue पे क्लिक करिए। आप यहाँ से अपना पासवर्ड सेट कर सकते हैं, then continue पे क्लिक करिए। आप यहाँ पे अपना यूज़र नेम दे सकते हैं, then continue पे क्लिक करिए, then continue पे क्लिक करिए। आप यहाँ से अपना पासवर्ड सेट कर सकते हैं, then continue पे क्लिक करिए। गाइडेड यूज एंटायर डिस्क को चूज करके कंटिन्यू पे क्लिक करिए। सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करिए। All files in one partition को चूज करके कंटिन्यू पे क्लिक करिए। Finish partition and write changes to disk को चूज करके कंटिन्यू पे क्लिक करिए। सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करिए। आप यहाँ से write the changes to disk को येस करके कंटिन्यू पे क्लिक करिए। इसे इंस्टॉल होने में 15 से 20 मिनट लगेंगे। Then आप सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करिए। आप नीचे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक करिए। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। Then आप सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करिए। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। आपका इंस्टॉलेशन अब फिनिश हो चुका है। अब एंटर प्रेस करिए। आप यहाँ पे अपना पासवर्ड डालिए, एंटर प्रेस करिए। जैसा कि आप देख सकते हैं सक्सेसफुली हमने पैरेट ऑपरेटिंग सिस्टम को VirtualBox में इंस्टॉल कर दिया है। आपको यहाँ पे बहुत सारे टूल्स मिल जाएंगे वेब पेन टेस्टिंग और डेवलपमेंट से रिलेटेड। अगर आपको parrot OS बंद करना है तो आप सिंपली शट डाउन पे क्लिक करिए। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो please do like, share and subscribe. And अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट बिलो।